Hello everyone, welcome to unstoppable IAS Academy. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ugcnet and JRF के रिजल्ट के बारे में। जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा कि 110% ये ऑफिशियल अपडेट होने वाला है और आज का आज ही आप यानी कि अभी तुरंत मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगा कि आप फेल हैं या पास है। Because आपको अब बहुत ज़्यादा लंबा वेट नहीं करना है कि अभी तक ugcnet ने रिजल्ट जारी नहीं किया है, कैसे देखूं, ये सारी चीज़ें आज आपके इस वीडियो में समाधान हो जाने वाले हैं, ये सारे चोचले आज बंद हो जाने वाले हैं। और मैं एक चीज़ और गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आज इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी वीडियो आपको देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज आप अपना रिजल्ट देख लेंगे, ठीक है, आपका स्कोर कार्ड कितना आ रहा है वो आपको पता चल जाएगा। सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं एक एक करके बताने वाला हूं, ठीक है। इसमें बहुत सारी जग-, जगह पे आपको ले, नहीं ले जाने वाला, because मैं सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाऊंगा और वहीं से आपको अपना रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है, कैसे देखना है, ठीक है, वो मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं वीडियो को पूरा शुरू करूं उससे पहले कुछ डिस्क्लेमर है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से बनाया जा रहा है, पहली बात ये। दूसरी बात ये, वीडियो अच्छी लगे तो like, rate, review and share करना मत भूलिएगा। तीसरी बात ये कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस वीडियो का लाइक टारगेट होगा one thousand, one thousand like, like target होगा। और मुझे पूरा उम्मीद है आप लोगों से कि इस लाइक को आप लोग, इस टारगेट को आप लोग पूरा करेंगे। तो बिना किसी डिले किए हुए आइए हम आपको लेके चलते हैं वेबसाइट पे और वहां पे दिखाते हैं कि आपको अपना रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है, किस तरीके से आपको देखना है। और आज का आज ही आपको पता चल जाएगा कि आपका रिजल्ट क्या है, आप फेल कर रहे हैं कि पास कर रहे हैं, आपने कितने मार्क्स स्कोर किए हैं, ये तमाम चीजें आज ही पता चल जाएगा। और जिस दिन ugcnet फाइनली अपनी वेबसाइट पे रिजल्ट अपलोड करेगी उस दिन आप अपना स्कोर कार्ड या जो सर्टिफिकेट होता है वो डाउनलोड कर लेना, क्योंकि आज की वीडियो से आपका सर्टिफिकेट नहीं मिलने वाला, सिर्फ और सिर्फ आपको ये मिल जाएगा कि आप फेल हैं या पास हैं। क्योंकि रिजल्ट के रिगार्डिंग मैं ये कह दूं कि रिजल्ट 10 दिन बाद आए, 12 दिन बाद आए, 15 दिन बाद आए, ये टेंशन आपके माइंड से निकल जाएगा और आज का आज ही आपको पता चल जाएगा कि आपका रिजल्ट क्या है, आप फेल है या पास है, ताकि आप मुक्त हो सके हर एक टेंशन से। क्योंकि 14-15 महीने की एक लंबी ड्यूरेशन, एक लंबे वेट के बाद, एक लंबे इंतजार के बाद आज फाइनल इंतजार की घड़ी समाप्त हो गई है और आपका रिजल्ट आपको मैं आज दिखाने वाला हूं, ठीक है। तो आइए अब शुरू करते हैं। तो हम आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे एवरीवन। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हम ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और यहीं से मैं आपको दिखाऊंगा आपका रिजल्ट, ठीक है। आपको बार-बार ये थोड़ा-थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा कि सर कैसे रिजल्ट दिखाने वाले हैं, क्योंकि अभी तो प्रोविजनल आंसर की ही आया है। देखिए मैं आपको बता दूं कि आपको आंसर की प्रोवाइड करवाया गया है, लेकिन रिजल्ट भी आ चुका है और मैं आपको आपका रिजल्ट दिखाऊंगा, ठीक है। उससे पहले करना क्या है कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है ugcnet का, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, डायरेक्ट क्लिक कीजिएगा, ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइएगा।
ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद आपको करना क्या है कि display of the key challenge for the UGC NET December 2020 और 21 पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन दिया जाएगा। पहला आपको एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड के साथ इसको खोल सकते हैं और दूसरा दिया जाएगा एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के साथ आप खोल सकते हैं, ठीक है। तो पहले ये दो काम कर लीजिए, मेरा बिलीव मानिए, आप ये कीजिए, आपको अभी मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। तो चलिए अब खोल के देखते हैं। तो पहले हमने application number date of birth डाल लिया है, तो एप्लीकेशन नंबर मैं डाल लेता हूँ और फिर मैं लॉगिन करता हूँ, then आपको शो करता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैं वेबसाइट के ऊपर ही हूँ, मैंने वो हाइड कर दिया है application number and then date of birth मैंने हाइड किया है। डायरेक्ट अब मैं सिक्योरिटी पिन डालूंगा यहाँ पे, तो सिक्योरिटी पिन मैं पहले डाल लेता हूँ। तो सिक्योरिटी पिन है यहाँ पे eight three eight nine, eight three eight nine, उसके बाद क्या है you capital U और थ्री है, ठीक है। हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे ये खुल चुका है। मैं नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर फिर से हाइड करने वाला हूँ, वो मैं हाइड कर दिया हूँ। जैसे आप हाइड करेंगे तो ऊपर आपका नाम आ रहा होगा, ठीक है, यहाँ पे आपका नाम आ रहा होगा और यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ रहा होगा, ठीक है, जिसे मैंने हाइड कर दिया है। यहाँ पे तीन चार चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। एप्लीकेशन प्रोसेस स्टेट, प्रोग्रेस स्टेटस होगा, जिसमें view registration, application number, document और फी रिसिप्ट होगा। Then mobile verify और ईमेल आईडी है। तो हम नीचे नीचे जाइएगा, नीचे चलते आना है आपको। तो नीचे आते जाएंगे तो इस तरीके से आपको दिखता जाएगा, लेकिन यहाँ पे फिर से रजिस्ट्रेशन नंबर है तो मैं इसे हाइड करूँगा। और जैसे ही नीचे आएंगे तो फाइनली आपको ये दो चीज़ आपको दो पॉपअप देखने को मिलेगा। एक होगा व्यू क्वेश्चन पेपर, ठीक है, और दूसरा होगा व्यू चैलेंज आंसर की। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर ये दोनों करके मैं अपना रिजल्ट कैसे देख सकता हूँ। तो my dear friends, इसे करके आप अपना रिजल्ट हंड्रेड परसेंट ऑफिशियल बेस से देख सकते हो, ठीक है। और इसको मैंने कल नाइट में बहुत सारे बच्चों का मैंने देखा है रिजल्ट, इसलिए मैं पूरे hundred percent, hundred and ten percent दावे के साथ ये वीडियो बना रहा हूँ। है हिम्मत तो कोई चैलेंज करके दिखाए कि ये वीडियो रॉन्ग है, ठीक है, मैं यहाँ तक की बोल रहा हूँ। आप इतना करने के बाद आपको, आप अपने रिजल्ट पे पहुँच जाएंगे, आपका नंबर कितना आ रहा है वो आपको पता चल जाएगा। एंड then आपको जब मार्क्स पता चल जाएगा कि इतना नंबर आपको आ रहा है, तो रिजल्ट क्या होता है, एक नंबर ही तो होता है। एक नंबर जितना आपको पता है कि UGC NET and JRF qualify करने के लिए आपको अगर जनरल कैटेगरी से आते हैं तो फोर्टी फोर्टी परसेंट दोनों सब्जेक्ट में होना चाहिए, पेपर वन में और पेपर टू में दोनों में फोर्टी परसेंट मार्क्स आने चाहिए, ठीक है। Then आपका ये, ये क्राइटेरिया होता है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हैं, लाइक that आप S C, S T, O B C, non creamy layer वगैरह में आते हैं तो आपको पैंतीस परसेंट मार्क्स चाहिए होता है। अब पैंतीस परसेंट चालीस परसेंट के झमेले में मैं नहीं पढ़-, पढ़ने वाला। फिलहाल में मैं आपको रिजल्ट दिखाने वाला हूं जो मैं आपको दिखाऊंगा। अगर आपने एक घंटे ये मेहनत कर लिया, ठीक है, तो आप अपना रिजल्ट आज का आज देख लेंगे। आपका हर एक टेंशन, हर एक कंफ्यूजन आज के आज ही दूर हो जाएगा। अगर आप इतना नहीं करेंगे तो फिर आपको रोज़ रोज़ कोई ना कोई वीडियो देखना पड़ेगा कि अब ऑफिशियल के आंसर की आया है, रिजल्ट कब आ रहा है। देखिए ये प्रोविजनल आंसर की है, मैं मानता हूँ फाइनल आंसर की नहीं है, लेकिन प्रोविजनल आंसर की और फाइनल आंसर की के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक कीवर्ड का अंतर है कि जो आप क्वेश्चन चैलेंज करते हो, ठीक है। एक बात बताइए, इस क्वेश्चन को कितने लोग चैलेंज करने वाले हैं? मुझे नहीं लगता कि सौ से भी ज़्यादा लोग चैलेंज करेंगे कोई भी क्वेश्चन को, because एक क्वेश्चन को अगर चैलेंज करने का प्राइस अगर एक वन थाउजेंड रुपीज़ रखा गया है, मीन्स आपको इस गेम से बाहर कर दिया गया है, आउट कर दिया गया है, ताकि आप किसी भी तरह का कोई भी चैलेंज नहीं कर पाए, ताकि हमको बार बार मेहनत ना करना पड़े। अगर वही सौ रुपये दो सौ रुपये होते हैं तो हो सकता है बहुत सारे बच्चे, लाखों बच्चे इस क्वेश्चन को चैलेंज करते, अपने आंसर को चैलेंज करते, बट हज़ार रुपये होने की वजह से बहुत कम लोग चैलेंज करेंगे। और जो ये प्रोविजनल आंसर की है, प्रोविजनल से हटेगा और वहीं पे प्रोविजनल पे फाइनल आंसर किया जाएगा। और देखिएगा जो आंसर की मैं डाउनलोड करके आपको दिखाऊंगा वही चीज़ होने वाला है। अभी मैं फ़िलहाल में हिस्ट्री का डाउनलोड कर रहा हूँ। जो जो सब्जेक्ट आपका होगा, ठीक है, उसी तरीके से आपको करना है जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ। और इसी प्रोसेस से करके आप एक घंटे में आपको ये पता चल जाएगा कि आपका रिजल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर आप चाहते हैं कि मेहनत नहीं करना तो साइबर कैफ़े में जाइएगा, वहाँ से मैं जो जो डॉक्यूमेंट कहूँगा आप प्रिंट आउट कीजिएगा एंड then घर पे बैठ करके क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि घर पे बैठे हुए करना है, साइबर कैफ़े नहीं जाना है, तो कॉपी पेन उठाना और कैसे कैसे लिखना वो सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। तो आइए सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि व्यू क्वेश्चन पेपर पर आपको पहले क्लिक करना है। देखिए मैं व्यू क्वेश्चन पेपर पे क्लिक कर दिया हूँ, ऊपर नाम है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो मैं आप लोगों के सामने शो नहीं कर सकता। बस इतना देखिए कि ugcnet 2021 history shift second, timing इसमें मेंशन किया गया है कि कितने बजे आपका एग्जामिनेशन हुआ है, ठीक है। अब आपको इसमें प्रॉब्लम ये होगा कि पेपर वन कौन सा है, पेपर टू कौन सा है। तो एवरीवन मैं आपको अब क्लियर करके बताना शुरू कर रहा हूँ, तो प्लीज़ भी अब आप इस वीडियो को काफ़ी केयरफुल तरीके से देखें ताकि आपको समझ में आ जाए, क्योंकि बार बार आपको वीडियो को देखने की आवश्यकता ना पड़े। अगर कहीं भी दिक्कत हो तो वीडियो को वहाँ पे पॉज कीजिए, then उसी तरीके से आप फॉर्मेट बनाइए और आगे बढ़ते जाइए। तो इस तरीके से आपके पास जो ये खुल के आएगा, आपने जो आंसर दिया है और आपके एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन आया था वो पेज आपको खुल के आ जाएगा। तो पेपर फर्स्ट का जो क्वेश्चन कोड होगा वो टू हंड्रेड, यहाँ पे देखिए हिस्ट्री वाले में शुरू हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन आईडी ये रहा, ये क्वेश्चन आईडी है दो सौ पचपन, दो सौ पचपन क्वेश्चन आईडी है और ये पेपर वन का है, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे जीपी लिखा है, जर्नल पेपर लिखा हुआ है, जीपी मीन्स जर्नल पेपर होता है, ठीक है। जीपी मीन्स जर्नल पेपर। उनतीस नवंबर को एग्जाम हुआ था, सेकेंड शिफ्ट में हुआ था, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिया गया है। ये क्वेश्चन पेपर था और इसका आंसर इस भाई साहब ने देखिए ये लगाया है, ठीक है। अब मैं फिर से आपको दिखाता हूँ, आपको देखिए क्वेश्चन आईडी, क्वेश्चन आईडी ये हुआ, ये हुआ क्वेश्चन आईडी एंड then ये हो गया आपका उस क्वेश्चन का आंसर जो आपने लगाया था। अब ऑफिशियल आंसर की, यानी कि ऑफिशियल जो आंसर की प्रोवाइड करवाया गया है इस क्वेश्चन का, तो ये क्वेश्चन सही है कि नहीं है ये भी मैं आपको क्रॉस चेक करके बताऊंगा, लेकिन एक एक आप देख लीजिए, ठीक है। पहले पहला क्वेश्चन आईडी आप देख लीजिए, क्वेश्चन आईडी आपका हो गया दो सौ पच्चीस, ठीक है, दो सौ पचपन माफ़ कीजिएगा, और इसका आंसर आपका जो इस बंदे ने लगाया है 600 यानी कि ऑप्शन आईडी 120 लगाया है। तो आपको इसी तरीके से लिखना है या इसका प्रिंट आउट आपको निकलवा लेना है। उसके बाद आपको करना क्या है, देखिए ये थोड़ी सी मेहनती काम है, एक घंटे में आपका रिजल्ट आपको पता चल जाएगा। दूसरा क्वेश्चन इस तरीके से शुरू हो रहा है। तो पेपर फर्स्ट का आपको मैं दिखाता जाऊँ तो पेपर फर्स्ट का फिर से इस पेपर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ देखिए इसका आंसर ये हो गया, फिर क्वेश्चन आईडी ये हो गया, इसका आंसर जो आपका हो गया ये हो गया। और इस तरीके से आप पहले आपने जो लगाया है ये वाला खुल रहा है, ये पेज वो है जो आपने एग्जामिनेशन हॉल में जाकर के दिया है और आपने जो आंसर लगाया है, जो ऑफिशियल आंसर की ugcnet प्रोवाइड करवाई है वो मैं आपको दिखाऊंगा और वहाँ से आपको कैसे क्रॉस चेक करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये सभी 200 के बीच में चल रहा है, ये सभी 200 वाले हैं, ये देख लीजिए जनरल पेपर का ही चल रहा है। तो इस तरीके से आप नीचे बढ़ते जाएंगे, नीचे बढ़ते जाएंगे और जैसे ही 50 क्वेश्चन आपका समाप्त होगा तो आपका जनरल पेपर यहाँ से समाप्त हो जाएगा। ये जनरल पेपर का ही चल रहा है 200 का, ठीक है, 200 में ही चल रहा है, 277 तक हम लोग आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर। और देखिए एक होता है क्वेश्चन नंबर और क्वेश्चन आईडी होता है और दूसरा होता है ऑप्शन आईडी। तो ऑप्शन आईडी भी लिखना है, क्वेश्चन आईडी भी लिखना है और मैंने इसका फॉर्मेट अपने पेज पे भी तैयार कर रखा है तो उसे भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, लेकिन इतना आप देख लीजिए। तो पेपर वन का मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ, तो पेपर वन आपका यहाँ तक आकर के समाप्त हो जाएगा और थोड़ा सा नीचे बढ़ते जाते हैं। हम्म, थोड़ी सी पैसेंस आपको रखना पड़ेगा because ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है। और इस तरीके से हम नीचे बढ़ते जाएंगे, नीचे आते जाइए, इस तरीके से नीचे आते जाएंगे और देखते हैं। अब देखिए फाइनली यहाँ पे देखिए फिर भी अभी जी जनरल पेपर ही चल रहा है, दो सौ छियानवे तक है। और ये इसका पैराग्राफ टाइप का जो क्वेश्चन आया था, जो इसका आंसर लगाया गया है ये है। तो इस तरीके से और हम नीचे जाते जाएंगे जब तक कि आपका पेपर शुरू ना हो जाए, ठीक है। तो पेपर वन का हमने देख लिया और यहाँ से आपका फाइनली पेपर टू शुरू हो गया है, ठीक है। इस क्वेश्चन को लास्ट क्वेश्चन जो दिखाना दिखाना है, ये देखिए क्वेश्चन आईडी थ्री हंड्रेड है, ये लास्ट क्वेश्चन है पेपर वन का, ठीक है। पचास क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हो जाता है और पचासवें क्वेश्चन का इसका आंसर लगाया गया है ये। और उसके बाद यहाँ से पेपर सेकेंड शुरू हो जा रहा है, सब्जेक्ट है हिस्ट्री, क्वेश्चन आईडी है इतना और इसका आंसर जो लगाया है इन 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 भाई साहब ने, ठीक है, उसका आंसर रहा ये, ठीक है, इसका आंसर रहा ये वाला, इस क्वेश्चन का आंसर रहा इस तरीके से। तो इस तरीके से आपको पेपर वन का, पेपर टू का, दोनों का बनाना है फॉर्मेट। अब मैं आपको पेज पे लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि पेपर पे आपको कैसे बनाना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको आंसर की दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आपने यहाँ तक देख लिया, तो इस तरीके से आपका पूरा हंड्रेड क्वेश्चन का नीचे तक आ जाएगा। यहाँ देखिए हंड्रेड क्वेश्चन तक आपको, आपको नीचे तक आ जाएगा। यहाँ से आप प्रिंट आउट कर लीजिएगा, प्रिंट आउट यहाँ से मारिएगा एंड आपके पास जो आपने पेपर दे करके आया है वो आपके पास पूरा का पूरा एक कॉपी निकल करके आ जाएगा। और ऑफिशियल की से कैसे मैं, आपको मैच करना है वो दिखाता हूँ। अब ऑफिशियल आंसर की से उस आंसर को मैच करने के लिए आपको click the view challenge answer key पे क्लिक करना है।
मैंने ऊपर का पेज हाइड कर दिया है because उसमें नाम है, फादर का नेम है, पूरा एड्रेस वगैरह है, तो वो मैंने हाइड कर दिया है। डायरेक्ट मैं आपको लेकर के आ गया आंसर की पे, ठीक है। अब आंसर की, ऑफिशियल आंसर की क्या किया गया है कि ये देखिए, हिस्ट्री का क्वेश्चन आईडी है, ये देखिए 1719, यानी कि 10719 क्वेश्चन आईडी है और उसका करेक्ट जो आंसर है वो है, ये देखिए क्वेश्चन, ये इसका आंसर है 12874। ये 12874 क्या है, तो ये भी एक क्वेश्चन आईडी जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है, और आंसर आईडी बताया था, तो ये है इसका आंसर आईडी। तो जो, जो भी आप आंसर आईडी लगाएंगे 1 2 3 जैसे मैंने आपको दिखाया हुआ था, तो इस तरीके से इसका आंसर आईडी दिया गया है। अब इस आंसर आईडी को जब मैं अपने कॉपी पे दिखाऊंगा तब आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन दिए जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, चार ऑप्शन दिए जाते हैं, पांच ऑप्शन दिए जाते हैं, 1 2 3 4 5 ऑप्शन दिए जाते हैं, ठीक है। हिस्ट्री का क्वेश्चन है और इस तरीके से आपको बढ़ते जाना है। फिर नीचे जाएंगे तो अभी आपका जो पेपर चल रहा है वो पेपर सेकेंड का चल रहा है। पेपर सेकेंड का पहले आपको इसमें आंसर दे दिया गया है। पेपर फर्स्ट का आपको मैं दिखाता हूँ, पेपर फर्स्ट का आपको कैसे देखना है। ये देखिए पेपर फर्स्ट का आ गया, ये पेपर फर्स्ट का आपका आंसर आ गया है। तो पेपर फर्स्ट यहाँ से 200 से पेपर फर्स्ट शुरू हो रहा है और जहाँ भी फाइव डिजिट आएगा, ठीक है, वहाँ पे देखिए सब जगह हिस्ट्री ही लेकर के आ, लिख, लिखा हुआ आएगा, कहीं पे पेपर वन टू लिखा हुआ नहीं आएगा। एक्चुअली में आपको खुद से ही फाइंड आउट करना है, क्वेश्चन आईडी देखना है, आपने जो आंसर लगाया है आंसर आईडी देखना है, एंड then इस आंसर से आपको मैच करना है। अगर इस आंसर से आपका मैच हो गया तो वो क्वेश्चन सही हो गया, अगर मैच नहीं हुआ तो आपका गलत हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपका आंसर इसमें दिया गया है। अब चैलेंज करने के लिए क्या होता है कि अगर लगता है कि ये ऑफिशियल आंसर की में ये आंसर लगा आया है, ठीक है, डबल मतलब कि 300 जो क्वेश्चन नंबर मैंने आपको दिखाया था, ठीक है, एक बार और मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आईडी 300 है, ठीक है, और यहाँ पे क्वेश्चन आईडी 300 है। इसका ऑफिशियल आंसर की है 1119। इसमें जो जिस बंदे का मैंने डाउनलोड करा है उनका देखिए उन्होंने इसका आंसर क्या लगाया है, ये देखिए 1119 उन्होंने भी इस क्वेश्चन का आंसर लगाया है, 1119 उनका भी है और ऑफिशियल आंसर की में भी 1119 है। यहाँ पे 4-5 ऑप्शन आपको दिया गया है, option ID, option ID, option ID, option ID, ठीक है। तो यही ऑप्शन आईडी आपको मैच करना होता है जो यहाँ पे दिया गया है ऑफिशियल आंसर की में। अगर इस तरीके से है तो वो क्वेश्चन आपका सही हो जाएगा, अदरवाइज गलत हो जाएगा। तो 1199 यहाँ पे दिया गया है तो ये सही हो जा रहा है। अगर लगता है कि यहाँ पे कोई 1198 लगाया है और उसको लगता है कि यही आंसर सही है तो इसी को आपको चैलेंज करना होगा, इसी को आपको चैलेंज करना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन को आपको करना है। Then आपको पता चल जाएगा कि पेपर फर्स्ट में आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, पेपर सेकंड में आपके क्वेश्चन सही कितने सही हो रहे हैं, और आप ugcnet के लिए क्वालिफाई हो रहे हैं या जेआरएफ के लिए क्वालिफाई होने वाले हैं, ये सारा चीज़ पता चल जाएगा। यानी कि 10 दिन पहले रिजल्ट आने से पहले ही आपको अपना रिजल्ट पता चल जाएगा। जैसे कि यूपीएससी होता है, यूपीपीसीएस होता है, बिहार पीसीएस होता है, जो भी पीसीएस एग्जामिनेशन होते हैं उसका आंसर की एक दिन बाद आ जाता है लगभग लगभग हर यूट्यूब चैनल और जो ही बड़ी संस्थानें हैं वो जारी कर देती है, ताकि बच्चा देख लेता है और उसको पता चल जाता है कि हमको मेंस की तैयारी करनी है या नहीं करनी है। तो इतना देखने के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि आपको फिर से UGC NET and JRF की तैयारी करनी है या आप पास हो गए हैं। तो यहाँ से आप रिजल्ट इस तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको पेज दिखाता हूँ कि पेज पर आपको किस तरीके से करना है। आप चाहें तो इसका आप क्या कीजिएगा, इसका भी आप प्रिंट निकलवा लीजिएगा या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ईजिली है, स्क्रीनशॉट लीजिएगा। तो आप दोनों को आपने जो क्वेश्चन लगाया है वो भी और जो ऑफिशियल आंसर की है उसका भी दोनों का आपको प्रिंट आउट लेना है, then बैठ के एक एक करके मैच करना है। और विद इन वन आवर से भी कम टाइम लगेगा। जब हमको तेरह से पंद्रह मिनट वीडियो बनाने में लग रहा है तो आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेगा ये सारे रीचेक करने में, और आपका रिजल्ट आपके सामने होगा। यानी कि कभी भी रिजल्ट आए आप ये निश्चित हो जाएंगे कि आपका रिजल्ट आ गया। पेपर वन का है, ठीक है। एक तरफ आपको क्वेश्चन आईडी लिखना है इस तरीके से और दूसरी तरफ आपको अपना आंसर आईडी लिखना है, ठीक है। क्वेश्चन आईडी आपका दो सौ पचपन है, उसका आंसर है दो सौ बीस, उसका आंसर आईडी है, ठीक है। छः सौ उसका आंसर लगा हुआ था और ये इसका इधर वाला जो डिजिट है वो डिजिट है आपका आंसर आईडी का जो हमने लगाया हुआ है, ठीक है। यानी कि आप जो क्वेश्चन लगाते हैं उसका आंसर आईडी यहाँ पे रहेगा, ठीक है। समझ में आया? एक तरफ आपको क्वेश्चन रहेगा, यहाँ पे एक तरफ आपका आंसर आईडी रहेगा और जो ऑफिशियल रूप से जो दिया गया है वहाँ से आपको मैच करना है एंड then आपको देख लेना है कि आपका वो सही हो रहा है या गलत हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो एवरीवन, जैसा कि मैंने आपको एक एक चीज़ एक एक पॉइंट करके एक एक्सप्लेन कर दिया है, एक तरफ आपको क्वेश्चन आईडी लिखना है, एक तरफ आपने जो आंसर लगाया है वो आईडी लिखना है, और दूसरी बात जो चैलेंज वाला आता है उस पर आप क्लिक करेंगे तो एक तरफ करेक्ट आंसर की जो ugcnet खुद दे रखी है अपने साइट पे, तो वहां से आपको हर एक सब्जेक्ट का मैच कर लेना है। जो भी आपका सब्जेक्ट हो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, कोई भी आपका सब्जेक्ट हो, इसी तरीके से आपको करना है। And then within a one hour में आपका रिजल्ट आपके सामने होगा और यूट्यूब पर आकर के अपना दिमाग खराब करने से आप बच जाएंगे। और साथ ही दिन भर में जो दस पंद्रह वीडियो जो आप देखते होंगे, पाँच पाँच मिनट का और दस दस मिनट का भी जो ही वीडियो देखते होंगे, तो उस सारी चीज़ों से आप बच जाएंगे, आपका समय बच जाएगा। और आज का आज ही डिसाइड होगा कि आपका ugcnet निकल रहा है या नहीं निकल रहा है। आप नेट के लिए क्वालिफाई हो रहे हैं, जेआरएफ के क्वालिफाई होंगे, हो रहे हैं, दोनों चीज़ें आपको पता चल जाएगा। एक चीज़ आपको याद रखना है कि पेपर वन में आपको लाना है फोर्टी परसेंट मार्क्स, ठीक है, ठीक है, forty percent marks and then paper second में भी लाना है आपको फोर्टी परसेंट मार्क अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं पास करने के लिए। मतलब कि ugcnet जैसा आप वेबसाइट पे दे, दे रखी है कि इतना परसेंट मार्क्स लाएंगे तभी जाकर के हम कंसीडर करेंगे, तो इतने परसेंट यानी कि पैंतीस प्रतिशत और चालीस प्रतिशत अगर आप मार्क्स, मार्क्स आपका आ रहा है तो आपको कंसीडर किया जाएगा। और इसमें भी जिसका हाईएस्ट नंबर होगा उन छः परसेंट बच्चों को, बच्चे ही ugcnet and JRF qualify होने वाले हैं। तो ये एक वीडियो में मैंने छोटे से अंत में आपको बता दिया, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल जो ज्वाइन कर लीजिएगा, एक घंटे के लिए मैं ओपन करूंगा और एक घंटा के लिए कब मैं ओपन करने वाला हूं उसका मैं लिंक दूंगा, और जो भी तमाम क्वेश्चंस होंगे आप वहां पे पुट कीजिएगा। आपने अपना आंसर देखा कि आपको देखने में परेशानी आ रही है, सब कुछ वहां पे बताइएगा।
डायरेक्ट हमारी लाइव बातचीत हो जाएगी और आपकी हर एक समस्या का वहां पे समाधान मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं प्राइवेट ग्रुप जो बनाने वाला हूं और उस प्राइवेट ग्रुप को आप सिर्फ और सिर्फ एक घंटे तक ही वो चलेगा, देन उसके बाद उस ग्रुप को डिलीट कर दिया जाएगा वहां से, ठीक है। तो आप अभी टेलीग्राम चैनल जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और वीडियो कैसी लगी इसके बारे में जरूर बताइएगा, ठीक है। आपने अपना आंसर देखा है या नहीं देखा है उसके बारे में बताइएगा और वीडियो अच्छी लगे तो like, rate, review and share करना मत भूलिएगा। और साथ ही इस वीडियो का जो लाइक टारगेट है वो वन थाउजेंड है और मुझे आप लोगों से पूरा भरोसा है, क्योंकि इतना मेहनत करके जब मैं वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूं तो मुझे आप लोगों से पूरा भरोसा, पूरा यकीन है कि वन थाउजेंड लाइक का जो हिट है वो आप एक से दो घंटे में पूरा कर देंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहिए और all the best everyone, all the best, ताकि आपका रिजल्ट आए और आपका सब कुछ सारा आंसर आप मिला लीजिए, देन आप रिजल्ट पे पहुंच जाएंगे। और ऑफिशियली आएगा उस समय भैया स्कोर कार्ड आपको डाउनलोड करना है, that's it. स्कोर कार्ड आपके पास है अपना वाला, ऑफिशियली आप जैसे ही आएगा डाउनलोड कीजिएगा और देख लीजिएगा। और जो भी चीजें मैं बनाया हूं ये सारी ऑफिशियली है। Thank you so much everyone, जय हिंद।